जैनेन्द्र जी, एक एक
आठ आठ नौ दस जब तक जब तक माननीय मुख्यमंत्री जी नहीं मिलेंगे तब तक शिक्षा मित्र लखनऊ नहीं छोड़ेंगे। उनका कहना है एक बार आशीर्वाद मिल जाए हम चले जाएंगे।
आशीर्वाद तो दिलवा दीजिए। अब तो वो मानदेय भी नहीं मांग रहे और नियमित होने के लिए भी मांग रहे हैं कि नियमित करवा दीजिए। और एक खबर और बताते हैं आपको, आज आयोग की अध्यक्ष पदभार संभालना था, सत्तानवे हजार भर्तियां निकाली है, क्योंकि कोर्ट में रामशरण मौर्य केस में हलफनामे में आपने कहा था कि इक्यावन, क्योंकि एक लाख सैंतीस हजार से ज्यादा हम भरेंगे लोग, तो इक्यावन हजार भर्तियां निकालने का वादा किया था आपने, सरकार ने। और तब से हर साल दस से बारह हजार शिक्षक रिटायर हो रहे हैं, तो वो बढ़ के कह रहे हैं सत्तानवे हजार भर्तियां नहीं निकाली है। आप लोगों के सामने इस समय ये सबसे बड़ी समस्या है। दो लोग यहां बैठे हैं और इलाहाबाद में आयोग के अध्यक्ष हैं, उनका घेराव किया, कहा आज ही बताइए कब करेंगे। तो मुझे नहीं लग रहा है कि आपको तो समझ में सियासत ज़्यादा आती है। अगर इतना युवा वर्ग और शिक्षा मित्र जोड़ लीजिए जो परिवार चला रहे हैं, तो बड़ी मुश्किल ज़्यादा नहीं है कि सब लग रहा है कि चलेगा एक, एक तरफ से।
देखिए, मैं अ, तीन लोगों ने बात कही, मैं तीनों की बातों के जवाब देना चाहता हूँ। जैसे हमारे भाई अशोक भाई के साथ तो बहुत पहले से हमारे संबंध हैं और जानते भी हैं अशोक भाई।
ठीक, अरे आगे भी हो जाएंगे हमें लग रहा है।
तो अशोक भाई को अशो, अशोक अशोक भाई को ये कहने का कोई अधिकार नहीं है कि भर्तियां गलत तरीके से हुई या कैसे हुई, क्योंकि मान, जो माननीय अखिलेश जी ने जो भर्तियां की थी या उनके जो आयोगों के अध्यक्ष थे, चाहे वो लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष हों, माध्यमिक शिक्षा सेवा आयोग के अध्यक्ष हों, चाहे उच्चतर शिक्षा सेवा आयोग के अध्यक्ष हों, तीनों की कार्य प्रणाली को देखते हुए हाई कोर्ट ने उन तीनों को हटाया था। जब इनके समय में भर्तियां होती थी तो ओबीसी आरक्षण को पूरी तरह दरकिनार करके एक ही जाति से भरा जाता था सा, सारे पदों को।
अरे अरे अब इनके वाले मत जाइए, नहीं बहुत लंबा बोलेंगे, आप हर बार बोल देते हैं।
अभी नहीं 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 आ, नहीं नहीं तो मैं उनको बताना चाहता हूं कि आप तो कम से कम इस तरह की बातें मत कीजिए। माननीय, और मैं एक और आंकड़ा बता देता हूं, बहन जी के समय में लगभग इक्यानवे हजार, नाइन्टी वन थाउजेंड सरकारी नौकरियां दी गई थी और माननीय अखिलेश जी के समय में दो लाख पांच हजार सरकारी नौकरियां दी गई थी और माननीय योगी जी के अभी छह साल के शासनकाल में लगभग साढ़े छह लाख सरकारी नौकरियां दी गई हैं, साठ हजार दो सौ चौवालीस कांस्टेबल भर्ती की परीक्षा संपन्न हो गई है, चालीस हजार अगले साल और पद निकलेंगे।
अब उस पे अब, अब ये बहस में चला जाएंगे। ये दो लोग अपनी समस्या लेके आए हैं, उस पे बात करते हैं हम लोग।
मैं मैं वो भी नहीं, मैं सरकार का भी बताना जरूरी है ना, कभी कोई है नहीं उनकी तरफ से, भाजपा की तरफ से।
अरे आप सबसे बड़े स, आप सबसे बड़े सहयोगी हैं।
लेकिन मैं एक बार एक नहीं, मैं नहीं, सहयोगी हैं, लेकिन मैं, जो मेरी पार्टी का पक्ष है मैं वो रखूंगा, ठीक। दूसरी चीज मैं बताना चाह रहा हूं कि मानदेय की बात जो हुई थी उस पर हमारे भाई सुशील जी को पता होगा कि हाई कोर्ट ने जो कहा था दस हजार रुपए के लिए जिस समय, ये तो अभी नया फैसला आया है, उसके बाद से मीटिंग भी हुई है, तो वो दस हजार किया गया था और ग्यारह महीने के लिए किया गया था शुरुआत में, ठीक है, लेकिन बाद में वो चालू रहा। अभी क्या है कि अप्रैल के बाद भी एक मीटिंग हुई है, सुशील भाई को शायद पता होगा, जिसमें माननीय योगी जी ने भी माना है कि पंद्रह हजार की जाएगी, लेकिन कब की जाएगी ये थोड़ा वित्त का मामला है, तो इसमें सुशील भाई को बिल्कुल चिंता करने की जरूरत नहीं, क्योंकि जैसे मिड डे मील में बढ़ाया गया है या बाकी जगहों पे महंगाई भत्ते के महंगाई को समायोजित करते हुए बढ़ाए गए हैं मानदेय, उस तरह से उनका भी बढ़ेगा। पंद्रह हजार रुपए बिल्कुल किया जाएगा, ऐसी मुझे सूचना है, ठीक है। दूसरी चीज की अ, हमारी बहन पूनम जी ने राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग की बात की। देखिए, आज से पहले राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग को संवैधानिक दर्जा नहीं मिला था, वो कब मिला है? माननीय मोदी जी ने वो दिलवाया है, इसी सरकार के अंतर्गत हुआ है कहीं ना कहीं। तो आपको वो चिंता करने की जरूरत नहीं है। आरक्षण की जहां तक रही बात की आरक्षित वर्ग के छात्रों का, मैं बिल्कुल मानता हूं कुछ अधिकारियों ने ओवर लैपिंग में जो पांच हजार आठ सौ चवालीस भर्तियां होनी थी उसको दर, इधर से उधर किया है, उनके ऊपर बिल्कुल कार्रवाई होगी समय आने पर। लेकिन मैं एक और चीज बता दूं कि इसी से माननीय मोदी जी के समय में, माननीय योगी जी के समय में ही जवाहर विश्वविद्यालय हो, चाहे नीट हो, चाहे नवोदय विद्यालय हो, यहाँ पे आरक्षण को मान्यता दी गई है। इससे पहले वहां आरक्षण लागू नहीं होता था। तो इस तरह से आप देखेंगे कि हर वर्ग के साथ है हमारी सरकार, चाहे वो केंद्र की सरकार हो, चाहे वो राज्य की सरकार हो, किसी के साथ कोई भेदभाव नहीं होगा, कोई पीछे नहीं छूटेगा, सबके साथ कदम मिला के आगे चलेंगे। और जो भर्तियां हुई रद्द की हैं हाई कोर्ट ने, उसके बारे में खुद माननीय योगी जी ने कहा है कि कोई भी मतलब ऐसा नहीं बचेगा जो छूट जाए, सबको समायोजित करने पर ध्यान दिया जाएगा और नई भर्तियों भर्तियों की जो लिस्ट है वो बनाई जाएगी। अब मैं आता हूं दूसरी चीज पे। बिल्कुल आपने सही कहा कि पच्चीस दिन बाईस दिन हो गए हैं लगभग, तो इतने दिन क्यों लग रहे हैं? मैं उसका रीजन बता देता हूं। कहीं ना कहीं जो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग ने माना था तो कहीं काम अधूरे रह गए थे। जो लिस्ट उन्होंने पहले बनाई थी उसमें पूरे कॉलम नहीं बनाए थे, इस वजह से शायद ये देर हो रही है। बिल्कुल मैं इस चीज को एक्सेप्ट करता हूं कि पिछड़ा वर्ग आयोग ने जो एक बात बताई कि कॉलम उन्होंने पूरे नहीं बनाए थे जिस समय लिस्ट जारी की गई थी, लेकिन लिस्ट पूरी तरह से प्रॉपर थी, इसमें कोई दो राय नहीं है। तो वही कॉलम दोबारा से ऐड किए जा रहे हैं, इस वजह से देर हो रही है।
तो क्या पूनम जी, ये जब अगर कॉलम सही भर दिए गए तो क्या ये जो आप लोग कह रहे हैं कि उन्नीस हजार के करीब लोगों का आरक्षण मारा गया है, ले लेते हैं, यही नंबर ले लेते हैं, कुछ ऊपर नीचे होगा तो।
एक, एक सेकंड, एक सेकंड, ये, ये ओवरलैपिंग का मामला है और वो राष्ट्रीय पिछड़ा वर्ग आयोग मान चुका है। मैं दूसरी चीज एक और आपको बता देता हूं कि जो उनहत्तर हजार भर्तियां हैं उसमें से अड़तालीस हजार छह सौ निन्यानवे ओबीसी एससी एसटी हैं, जिसमें से इकतीस हजार ओबीसी भर्तियां उनहत्तर हजार में से। तो आप इस चीज को मत कहिए।
देखिए जैनेन जी, जैनेन जी ऐसा है ना, थोड़ा सा मैं थोड़ा सा मैं तैयारी करके बैठता हूं।
ओवरलैपिंग का मामला जो अट्ठावन सौ का था उसके रिलेटिव में अड़सठ सौ भर्तियां दी।
जो आप ये जो ये आप आंकड़े सुरेश खन्ना जी माननीय मंत्री जी के आंकड़े सदन वाले रख रहे हैं ना, उसमें थोड़ा सा हेर फेर है।
जी नहीं नहीं, उसमें हेर फेर नहीं है, मैं बिल्कुल स्पष्ट बता रहा हूं आपको बार बार।
सुनिए मेरी बात, आप ये वो जनरल वाला वो आ, पूनम जी ये आ, मैं पूनम जी को ले आता हूं,
ओवरलैपिंग का जो पांच हजार आठ सौ चवालीस का है वही हेर फेर है, उसके अगेंस्ट में वो अड़सठ सौ की लिस्ट दोबारा जारी की गई है।
मैं पूनम जी इनका कहना है सिर्फ ओवरलैपिंग है और वो जब लिस्ट आएगी तो आप लोग तो उनहत्तर हजार में से अड़तालीस हजार वैसे ही पा चुके हैं नौकरियां।
देखिए देखिए बेसिक शिक्षा नियमावली,
मैं आपको बता दूं, जिस आपको अनम्यूट कीजिए अपने को, कॉल डिस्कनेक्ट हुआ है शायद।
आवाज आ रही है सर?
हाँ आ रही आ रही है। मैं पूनम जी आपको बता दूं, मुझको जितना समझ में आया है आप लोगों का केस, वो ये है कि जो सरकार ने रिलैक्सेशन दिया था उसको भी जोड़ लिया है, जो जनरल कैटेगरी में गए हैं उसको मान लिया है, इसीलिए नंबर कम लग रहा है आप लोगों को।
देखिए सर,
यही केस है ना आपका?
जी देखिए, नहीं सर, मैं सबसे पहले तो बता देना चाहती हूँ, जो अनारक्षित सीट होती है उस पे किसी सवर्ण का सामान्य का मतलब नहीं होता है। मैं ये बताना चाहती हूँ, अगर हमारे नंबर किसी भी किसी भी अनारक्षित सीट के लिए उतने बराबर है जो सामान्य वर्ग का अभ्यर्थी लाया और ओबीसी वर्ग का अभ्यर्थी अगर बराबर नंबर लाया है, तो आरक्षण नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे ये कहती है कि हमें सामान्य में ही गिना जाए और जो बची हुई हमारी सीटें जो हमारे पिछले जो भाई बहन है जो ओबीसी में आएंगे उनको रखा जाए।
वही वही
अगर वो लोग चालीस हजार भी सीट के अगर उन्होंने प्रतिद्वंदी की है तो उनको वहां पे रखा जाना चाहिए। ऐसा नहीं है कि तीस हजार इकतीस हजार भर्ती कर लिए हैं, तो ये तो हम, हम लोग अपनी लड़ाई करके अब जनरल वर्ग के अभ्यर्थियों के बराबर नंबर लाए हैं। ये मैं बताना चाह रही हूँ, इसमें इकतीस हजार और चालीस हजार का कोई मतलब नहीं है। आप लोग सिर्फ इतना काम कीजिए कि जो आरक्षण नियमावली उन्नीस सौ चौरानवे और बेसिक शिक्षा नियमावली उन्नीस सौ इक्यासी उसको पालन करते हुए जो सूची बनाई जाए वो मेरिट के घटते क्रम में बनाई जाए, जिसमें गुणांक, कैटेगरी, सब कैटेगरी सबको मेंशन किया जाए। इसके बाद जितना भी ओवरलैपिंग है उसको फॉलो कराते हुए आप मूल चयन सूची जारी कर दीजिए। जितने लोग निकल रहे होंगे या आ रहे होंगे आप उनको शामिल कर दीजिए। सबसे बड़ा कारण है मूल चयन सूची ना जारी करना, इसलिए ये रायता फैला हुआ है कि आज तक मूल चयन सूची जारी नहीं की गई है।
बोलिए।
मैं एक चीज बता दूं पुष्कर सर, मैं मैं बस एक चीज बता दूं, 13 मार्च 2023 को इलाहाबाद हाई कोर्ट ने भी जो 6800 की जब लिस्ट रद्द की थी पहले वाली, तो उसमें माना था और उसमें उन्होंने स्पष्ट कहा था कि परीक्षा में ओवरलैपिंग नहीं होनी चाहिए, मतलब आरक्षित वर्ग का अभ्यर्थी अगर अनारक्षित वर्ग के अभ्यर्थी के बराबर अंक प्राप्त करता है तो वह अनारक्षित वर्ग की श्रेणी में न जाकर अपने आरक्षित वर्ग में ही काउंट किया जाएगा।
अशोक जी बैठे हुए, मैं उनसे भी बात करूं। हाँ
ये हाई कोर्ट का कहना है, मेरा नहीं कहना है, सरकार का नहीं कहना है।
पूनम जी, पूनम जी ठीक है,
उन्होंने कहा ओवरलैपिंग नहीं होनी चाहिए, ठीक है। और बाद में ये जो अगले साल आया, जो अभी जो फैसला है, उसमें इस चीज को माना गया है कि ओवरलैपिंग होनी चाहिए। तो मैं ये कह रहा हूं कि हाई कोर्ट ने जब निर्देश दिया था तो उसने कहा ओवरलैपिंग नहीं होनी चाहिए।
तो जैनेन्द्र जी बात ठीक है, फिर फिर बात ठीक है।
सुप्रीम कोर्ट ने निर्देश दिया तो ओवरलैपिंग, मैं बिल्कुल मान
आप लोग सुप्रीम, आप लोग कोशिश कर रहे हैं कि कोई सुप्रीम कोर्ट चला जाए तो ये फिर मामला सुप्रीम कोर्ट में लटक जाए जाके, जो सुप्रीम कोर्ट आदेश दे देगा उसको फॉलो कर लेंगे। इसीलिए नब्बे दिन की
नहीं नहीं ऐसा नहीं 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 ऐसा कुछ नहीं है, पूरी प्रक्रिया जारी है। जैसे बहन को भी पता होगा कि जो पूरा एक मैप बनती है, एक सीट बनाई जाती है, उसमें प्राप्तांक होते हैं, गुणांक होते हैं, जाति होती है, अभ्यर्थी होता है, अभ्यर्थी का लिंग होता है।
मुझे एआरटी सब मुंह जवानी याद है, दस परसेंट नंबर का हाई स्कूल इंटर।
तो वो अधूरी थी लिस्ट उस सम, उस समय जारी की गई थी, वो लिस्ट अधूरी थी, वो दोबारा से प्रिपेयर हो, हो रही है।
देखिए जैनेन्द्र जी, तो फिर एक बात बताएं, कम से कम सहयोगी या जो बड़ा बड़े भाई आपके सरकार में बैठे ना, उनको ये बताइए, वो लोग ये ट्वीट ना करें कि लंबे संघर्ष के बाद जीत मिल गई है। फिर तो आप तो बात ही नहीं मानने को तैयार हैं, आप उन लोग की बात ही नहीं मानने को तैयार हैं।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है, बिल्कुल नहीं।
आप लोग उनको टेक्निकल और कहें कानूनी दावपेच में फंसा के वो लोग अभी और धरना, जो बीस से इक्कीस से धरना दे रहा है, आगे भी देता रहेगा।
नहीं नहीं ऐसा नहीं है। हमारी सरकार का बिल्कुल स्पष्ट मानना है किसी को भी कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए और किसी को भी लखनऊ आके जरूर लखनऊ आने की जरूरत नहीं पड़नी चाहिए, उनके जिलों में ही कार्य उनके स्वतः पूरे होने चाहिए, बिल्कुल ये मानना है। लेकिन जो ये भर्ती प्रक्रिया है, यहाँ पे, यहाँ पे
तस्वीरें निकलवाऊं क्या? दो, दो, दो सितंबर की तस्वीरें निकलवाऊं? किसी दिन पानी बरसते में ये लोग रुक धरना दे रहे हैं, कहीं लाठी डंडों से खींचे घसीटे जा रहे हैं, वो तो रुकवा दीजिए कम से कम।
जी नहीं नहीं देखिए, जो जो मामले जो मामले कोर्ट के सम्मुख उपस्थित होते हैं या लंबित होते हैं, उनमें सरकार या कोई भी व्यक्ति कुछ नहीं कर सकता है, कोई एक्शन भी नहीं ले सकता है। अगर अगर आपको याद होगा कि बहुत सारे ऐसे केसेस थे जिनमें सरकार फैसला ले सकती थी, लेकिन कोर्ट में पेंडिंग होने की वजह से कभी सरकार ले नहीं पाई। जैसे अगर आपको याद होगा राम मंदिर का के, केस कब से पड़ा हुआ था कोर्ट के सम्मुख, तो कोर्ट की वजह से सरकार ने अपना फैसला नहीं ले पाई, लेकिन कोर्ट ने उस चीज को पूरा कर दिया।
सरकार फैसला नहीं ले पाती, हम बताएं आपको, सरकार जब चाहती है तब फैसला ले सकती है।
लेकिन जी।
सरकार की पावर पर डिस्कशन किसी दिन हम आप अशोक जी बैठ के कर लेंगे।
नहीं, नहीं। मैं आपको मैं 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 नहीं, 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 ये वो फैसले नहीं है जो कांग्रेस सरकार अपने समय में संविधान विरुद्ध लेती थी, साहबानों के फैसले में कि सुप्रीम कोर्ट का ही फैसला पलट दिया। नहीं, हमारी सरकार ने कभी इस तरह की गैर संवैधानिक चीजें नहीं की हैं।